आइए दोस्तों, उम्मीद है आप सब अभी बढ़िया ही होंगे। सबसे पहले समझते हैं जनन, और इसके बाद हम समझते हैं कायिक अंग, और इसके बाद हम समझेंगे प्रजनक भाग। ओके, तो बारी बारी से इसे हम समझते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही आसानी से आपको दिख रहा होगा जनन। जी हाँ, जनन। देखिए आपसे ये चीज़ें पूछी जा सकती है, Janan kya hai, जनन से आप क्या समझते हैं, Janan kise kahte hain, जनन का मतलब क्या होता है। तो कुछ भी पूछ दिया जाए ये सब चीज़ें में से आपको घबराना बिल्कुल नहीं है, और मैं जो यहाँ पर बता रहा हूँ ना वही आपको लिख कर आ जाना है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परिभाषा में क्या है। देखिए जनन, जी हाँ, जनन वह जैव प्रक्रिया है, मतलब जीवों में होने वाला वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सभी प्राणी, या आप हो या गाय हो या भैंस हो बकरी हो या छोटे छोटे प्राणी हो, सभी प्राणी अपने ही जैसे जीव की उत्पत्ति करते हैं, तो वही आपका कहलाता है जनन। जी हाँ, जनन। जनन आपको यहाँ तक ही क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बस आपको ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि जनन हमारा जीवों में होने वाला वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सभी प्राणी, या छोटा प्राणी हो या बड़ा प्राणी हो, वे अपने ही समान क्या करते हैं, जीव उत्पन्न करते ही हैं या उत्पत्ति करते ही हैं, तो वही आपको क्या कहलाता है, जनन कहलाता है। ओके, तो आप सबको पता है कि गाय है तो गाय के जैसा ही अपना जन्म देगा बच्चा, और मनुष्य है तो मनुष्य के ही जैसा। तो ये क्या है, जन्म देना आपको जनन कहलाता है। ओके, तो आपको समझ आ गया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा आ जाता है कायिक अंग। अब ये क्या है, तो ये हम पढ़ रहे हैं पौधों में जो जनन होता है ना, तो यहाँ पर हम कायिक अंग पौधा में ही पढ़ रहे हैं। तो जनन हम बेसिकली पौधा और जो कह सकते हैं जंतु, उसमें कोई फर्क नहीं है। यहाँ पर चलिए पढ़ते हैं कायिक अंग, ये आखिर है क्या। कायिक अंग का अगर हम इंग्लिश देखें तो क्या होता है, vegetative parts. ठीक है, तो इसका परिभाषा क्या है यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर यह है पौधे के शरीर का यह भाग, यानी कह सकते हैं जड़, तना तथा पत्तियां। जड़, तना तथा पत्तियां को ही हम क्या कहते हैं, कायिक अंग कहते हैं। जी हाँ, इंग्लिश में कहें तो vegetative parts कहते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल आपको समझ आ गया होगा कि कायिक अंग हम किसको कहते हैं, यानी पौधे के शरीर का यह भाग, कौन कौन सा भाग, तो जड़ हो गया, तना हो गया और पत्तियां हो गया, यही आपको क्या कहलाता है, कायिक अंग कहलाता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा आ जाता है वो क्या है, प्रजनक भाग। जी हाँ, अगला हमारा क्या आ जाता है, प्रजनक भाग। अब इसको कैसे समझना है, तो यहाँ पर सिंपल से मैंने लिख दिया है, वो क्या है यहाँ पर समझिए। पौधे में एक निश्चित सीमा के बाद इसमें फूल लगने क्या होते हैं, शुरू होते हैं। जी हाँ, जो पौधे होते हैं हमारे, जैसे कि कद्दू आप देख सकते हैं, नेनुआ, झींगी, ये सब आप देख सकते हैं, और सेम, ये सब क्या है, पौधे ही हैं। तो पौधे में क्या होता है, एक निश्चित सीमा के बाद फूल लगने क्या होते हैं, शुरू होते हैं। तो फूल पौधा का क्या कहलाता है, प्रजनक भाग कहलाता है। जी हाँ, जितने भी फूल फुलाते हैं वे क्या कहलाता है, पौधा का प्रजनक भाग कहलाता है। तो यहाँ पर छोटी सी बात याद रखनी है कि जो हमारा फूल होता है वो क्या है पौधा का, तो प्रजनक भाग है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रजनक भाग का इंग्लिश क्या आ जाता है, reproductive parts. ओके, तो यहाँ पर आपको प्रजनक भाग समझ आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन, और मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ सीख मिलता है तो यार वीडियो को लाइक कर देना, और नीचे science mahal का लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा।